नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttarpradesh की फटाफट खबरों पर। संभल में खनन अधिकारी ने पुलिस बल के साथ चेकिंग अभियान चलाया। अचानक हुई छापेमारी से ईंट भट्टा संचालकों में हड़कंप मच गया। खनन अधिकारी ने अवैध रूप से संचालित भट्टों पर कार्रवाई करते हुए काम रुकवा दिया और जेसीबी की मदद से कच्ची ईंटों को ध्वस्त किया। और वहीं इटावा के थाना बसरेहर क्षेत्र में समाजवादी पार्टी युवजन सभा के पूर्व जिलाध्यक्ष और वर्तमान ग्राम प्रधान राजकुमार उर्फ बबलू यादव को गोली मारकर उनकी हत्या कर दी है। हत्या की वारदात को अंजाम देकर हत्यारे मौके से फरार। मेरठ में सेल्स टैक्स विभाग में दर्जनों बेरोजगार युवकों को नौकरी लगवाने का झांसा देकर ठगने वाले रिटायर्ड महिला कर्मचारी को आज पीड़ितों ने धर दबोचा, जिसके बाद उसे पुलिस के हवाले कर दिया। जालौन में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां कार और ट्रैक्टर की भिड़ंत हो गई, जिससे के चलते दो लोग की मौत हुई है, जबकि तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे की जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची है। शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है और साथ ही साथ घायलों को अस्पताल में भर्ती किया। ग्रेटर नोएडा में आंगनबाड़ी महिला की वैक्सीन लगाने के बाद तबीयत एकदम से खराब हो गई है। गंभीर हालत में महिला को अस्पताल में भर्ती करा दिया, जिसके बाद परिजनों ने अस्पताल में जाकर जमकर बवाल काटा। ललितपुर के फौजपुर में ट्रैक्टर पलटने से बड़ा हादसा हो गया, जिसमें नीचे दबने से दो ग्रामीणों की मौत हो गई है। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची है, शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। गाजीपुर की अवैध कब्जे की शिकायत लेकर पहुंचे पूर्व ग्राम प्रधान के लेखपालों ने जमकर पिटाई कर दी है, जिसके बाद लेखपालों और पूर्व ग्राम प्रधान के बीच काफी देर तक हंगामा होता रहा। इस दौरान तहसील परिसर में अफरा तफरी का माहौल बना रहा। ग्रेटर नोएडा में डबल मर्डर से सनसनी फैल गई है। घर में लूट करने आए बदमाशों ने पहले महिला की गला दबाकर हत्या कर दी, उसके बाद बेसमेंट में ले जाकर पति की भी हत्या कर दी। हत्या का ये मामला सेक्टर अल्फा टू का बताया जा रहा है। औरैया में एक नशेबाज सिपाही का वीडियो वायरल होने से पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया। वहीं सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद पूरे मामले में एसपी अपर्णा गौतम ने जांच के आदेश दिए। उन्नाव में बाइक से मामूली टक्कर लगने पर महिलाओं ने युवक की सरेआम पिटाई की। टक्कर लगने के बहाने लड़के से मांग रही थी पाँच हजार रुपये। युवक इलाज कराने को था तैयार, पैसे ना देने पर युवक की पिटाई की। बरेली के मीरगंज थाना क्षेत्र में गांव के एक चौकीदार की हत्या से हड़कंप मच गया। हत्या की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। हत्या की सूचना मिलते ही सीओ फोर्स के साथ घटनास्थल पर पहुंचे, जांच पड़ताल शुरू की। अमरोहा में जिला अस्पताल परिसर में डीएम और एसपी को कोरोना का टीका लगा, जिसके बाद डीएम और एसपी ने कहा इसे लगाने से कोई खतरा नहीं होगा। वहीं उन्होंने टीकाकरण को लेकर जनता को जरूरी संदेश भी दिया। कोरोना संक्रमण काल में यूपी सरकार स्कूलों को खोलने के लिए बड़ा फैसला ले सकती है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक सरकार 15 फरवरी से उच्च प्राथमिक और 1 मार्च से प्राथमिक विद्यालय खोलने की तैयारी कर रही है, जिसको लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज फैसला ले सकते हैं। केंद्र सरकार की तर्ज पर योगी सरकार भी पेपरलेस होने की तैयारी कर रही है। विधानसभा के बजट सत्र में यूपी सरकार वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए बजट पेश करेगी। योगी सरकार अब तक का सबसे बड़ा बजट पेश करने की तैयारी में है। ये सरकार का पांचवा और इस कार्यकाल का आखिरी पूर्ण बजट होगा।
यूपी के कौशल विकास विभागों ने युवक के लिए अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म कोर्सरा के माध्यम से फ्री ट्रेनिंग कार्यक्रम शुरू किए हैं। इसके चलते प्रदेश के युवा अंतर्राष्ट्रीय मानकों पर ट्रेनिंग हासिल कर इंडस्ट्री के लायक बन सकेंगे। गौ संरक्षण केंद्रों को योगी सरकार ग्रामीण रोजगार का बड़ा जरिया बनाने जा रही है। प्रदेश भर के 5000 से ज्यादा गौ संरक्षण केंद्रों में स्थानीय लोगों की सहभागिता बढ़ाकर उन्हें रोजगार से जोड़ा जाएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अधिकारियों के साथ हुई उच्च स्तरीय बैठक में इसे लेकर दिशा निर्देश भी जारी किए। यूपी की महिला वकील पौलोमी पावनी शुक्ला को फोर्ब्स पत्रिका ने इंडिया 30 अंडर 30 2021 की सूची में शामिल किया है। पोलोमी का ये सम्मान अनाथ बच्चों की शिक्षा में उनके योगदान के लिए दिया गया है। आपको बता दें कि फोर्ब्स हर साल 30 साल से कम उम्र के ऐसे 30 लोगों की सूची जारी करती है जिन्होंने अपने क्षेत्र में अहम काम किया हो। मथुरा जिले की अदालत ने शाही ईदगाह मस्जिद को हटाने और कटरा केशव देव मंदिर के आसपास की तेरह दशमलव तीन सात एकड़ की जमीन पर मालिकाना हक के लिए दायर नई दीवानी मामले को स्वीकार करने पर फैसला सुरक्षित रख लिया। अगली सुनवाई 6 फरवरी को होगी। यूपी में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का रास्ता साफ हो गया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यूपी सरकार को 30 अप्रैल तक चुनाव प्रक्रिया पूरी करने के दिशा निर्देश भी दिए हैं। हालांकि हाईकोर्ट ने यूपी सरकार को थोड़ा राहत देते हुए चुने हुए प्रतिनिधियों की जगह प्रशासक नियुक्त किए जाने के उनके फैसले पर मोहर लगा दी। फिलहाल यूपी फटाफट में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।